Hi guys, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का एक और मज़ेदार video में। आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं एक बेहतरीन नोट टेकिंग एप्लीकेशन के बारे में, जिसका कि यूज़ करके आप अपने नोट्स को maintain kar sakte ho उसी ऐप के अंदर। और गाइस, इस ऐप को use karna बहुत ही आसान है। इवन जो मैं ट्रिक आपको बताने वाला हूं उसके थ्रू आपको तो ऐप ओपन भी नहीं करना पड़ेगा, आप ऐसे ही इसका use कर लोगे। सो चलो यार, टाइम को वेस्ट ना करते हुए जल्दी से जानते हैं कौन सा है वो एप्लीकेशन और कैसे इसका use करना है। सो गाइस, सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में आ जाना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है colour note. So guys, colour note, इसका लोगो आप देख लीजिए, आपको यही वाला एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। ये एप्लीकेशन बेस्ट ऐप है अगर आप नोट्स बनाना चाहते हो, क्योंकि इस एप्लीकेशन को use karna बहुत आसान है और इसके फीचर्स भी काफ़ी अच्छे हैं। सो इंस्टॉल करने के बाद गाइस आपको इसे ओपन कर लेना है। सो ओपन करते ही गाइस आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, बहुत ही सिंपल है। सो एप्लीकेशन को ओपन करते ही गाइस आपको इन थ्री लाइन्स पे क्लिक करना है, देन आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। देन आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन बैकअप का। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है, बिकॉज अगर आप चाहते हो कि आप जो भी नोट्स बना रहे हो उनका ऑनलाइन बैकअप होते जाए, जिससे कि फ्यूचर में कभी आप डिवाइस चेंज करो या फिर आपका डिवाइस खो जाए तो आपके नोट्स कभी गायब ना हो, तो आपको ऑनलाइन बैकअप पे क्लिक करना है और यहाँ से अपने गूगल अकाउंट से या फेसबुक आईडी से साइन इन कर लेना है। सो यहाँ पर साइन अप करने का ये फायदा होगा कि जब भी आप फ्यूचर में किसी दूसरे डिवाइस में साइन अप करोगे तो आपके सारे नोट्स वहाँ पे बैकअप में आ जाएंगे। सो ये चीज़ जरूर कर लेना। अब गाइस बात करते हैं इस एप्लीकेशन में कैसे आपको नोट्स बनाने हैं और कैसे ये आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। सो गाइस आपको इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, देन टेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। सो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने नोट्स का टाइटल देना है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टू डू लिस्ट। तो बेसिकली आप जिस भी टाइटल से रखना चाहते हो अपने नोट का नाम आप लिख सकते हो। देन आपको यहाँ पे एडिटिंग में अपना नोट्स जो भी आप टाइप करना चाहते हो वो सब टाइप कर सकते हो। और गाइस यहाँ पर आपको थीम का भी ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो, जो भी आपको पसंद आता है उसे आप रख सकते हो। देन आप जो भी यहाँ पे टाइप करोगे आपको कुछ भी सेव करने की जरूरत नहीं होगी, जितना भी आप टाइप कर दोगे फिर आप चाहे बैक कर दो या मिनिमाइज कर दो, आपके नोट्स सेव हो जाएंगे। सो गाइस इस तरह से हमारा फर्स्ट नोट यहाँ पे बन चुका है, हम इस पर क्लिक करेंगे और हमारे नोट ओपन हो जाएंगे। इसी तरह गाइस हम कई सारे नोट्स को यहाँ पे बना सकते हैं, अलग अलग कैटेगरी अगर आप रखना चाहते हो तो आप फिर से टेक्स्ट पे क्लिक करके फिर से कुछ यहाँ पे टाइप कर दीजिए और फिर से ये आपकी एक और नई लिस्ट बन जाएगी। गाइस मैं आपको बताता हूँ कैसे आप अपने नोट्स को इजीली एक्सेस कर सकते हो, आपको बार बार एप्लीकेशन ओपन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके लिए गाइस आपको अपनी होम स्क्रीन में आ जाना है, देन आपको यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है, देन आपको विजेट्स पे क्लिक कर देना है। सो विजेट्स पे जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पर आपके नोट्स का ऑप्शन आ जाएगा, आपको नोट्स पे क्लिक कर देना है, देन आपको ऐड बटन पे क्लिक कर देना है। अब आपको अपने उस नोट को सेलेक्ट कर लेना है जिसको कि आप क्विकली एक्सेस करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पे टू डू लिस्ट पे टिक कर दूंगा। अब गाइज आप देख सकते हो यहाँ पर ये हमारा एक ऑप्शन आ गया है टू डू लिस्ट का। हम जब भी इस पे क्लिक करेंगे हमारी डायरेक्ट वही टू डू लिस्ट ओपन हो जाएगी। और गाइज हम जो भी यहाँ पे टाइप करेंगे देन बैक कर देंगे, तब ये हमारा ऑटोमेटिक सेव होता जाएगा। सो आई होप गाइज अब आप समझ गए होंगे कैसे आप कलर नोट एप्लीकेशन का use kar sakte ho अपनी डेली बेसिस के टास्क को पूरा करने के लिए। एंड आई होप आपको ये video काफ़ी यूजफुल लगा होगा। सो, अगर video आपको अच्छा लगा हो तो यार एक लाइक तो बनता है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।